हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं एपिलेप्सी डिजीज़ के बारे में, जिसको हम हिंदी में मिर्गी या झटके आना बोलते हैं, जो कि हमारी बॉडी की एबनॉर्मल एक्टिविटी होती है। तो आज की वीडियो हम पूरे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं और इसमें क्या ट्रीटमेंट दिया है, तो चलिए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें समझना होगा एक्चुअल में एपिलेप्सी होती क्या है, जिसको हम हिंदी में मिर्गी बोलते हैं। तो जो एपिलेप्सी होती है जो कि हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम का एक डिसऑर्डर होता है, जिसमें कि हमारा ब्रेन है वो अननेसेसरी इंपल्स जनरेट करते रहता है, जिसकी वजह से हमें झटके आते हैं और इसमें हम अपनी जो बॉडी का सेंसेशन है वो खो देते हैं और हम अनयूजुअल एक्टिविटी बॉडी से करने लगते हैं। तो ये इसी को हम सीजर्स बोलते हैं, जिसको हम हिंदी में झटके बोले जाते हैं, तो उसी को हम इंग्लिश में सीजर्स बोला जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ कॉजेज़ के बारे में कि आखिरकार जो एपिलेप्सी है और या जो झटके आते हैं वो किसके कारणवश आते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहला जो फैक्टर है वो हमारा जेनेटिक इन्फ्लुएंस, मतलब अगर आपका जो जो भी आपका बेबी है या किसी बच्चा है या बड़ा है तो उसकी जो बॉडी है पूरी तरह से बिल्डअप नहीं हो पाई है, उसका जो प्री बर्थ हो चुका है, तो इस वजह से जो हमारे ब्रेन में कुछ अनयूजुअल एक्टिविटी होती है, हमारे इम्पल्स जनरेट होते रहते हैं। नेक्स्ट हमारा हेड ट्रॉमा, या आपको कोई भी एक्सीडेंटल केसेस हुआ है या आपके सर में काफ़ी ज़्यादा चोट आई थी, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो इम्पल्स है वो जनरेट होते रहते हैं। नेक्स्ट है वो हमारा ब्रेन एबनॉर्मलिटीज़। तो यहाँ पे देखिए जो हमारे ब्रेन की जो अननेसेसरी एबनॉर्मल कंडीशन हो जाती है तो उसकी वजह से भी यहाँ पे जो सीजर्स है वो आते हैं। नेक्स्ट हमारा इन्फेक्शन, तो अगर आपके ब्रेन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो चुका है तो उस कंडीशन में आपके सीजर्स आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट हमारा पेरेंटल इंजरी, तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से आपके जो इम्पल्स जनरेट होते हैं। नेक्स्ट हमारा डेवलपमेंटल डिसऑर्डर, जैसे कि मैंने आपको बता दूं कोई भी बेबी है जिसका प्री बर्थ हो चुका है तो उस कंडीशन में उसको ये सारे फैक्टर देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे जो सीजर्स की कंडीशन, जो इन्हीं जो मेन रीज़न है इन्हीं की वजह से वहाँ पे देखने को मिलती है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ ट्रीटमेंट के बारे में कि एक्चुअल में क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है, कौन सी मेडिसिन या कौन सी टैबलेट इसमें यूज की जाती है जिससे कि जो एबनॉर्मल एक्टिविटी है वो बॉडी की बंद हो जाती है। तो जो सबसे पहले टैबलेट जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस टैबलेट है वो हमारी Phenytoin, जो कि एप्टन के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा मार्केट में बिकती भी है। तो ये जो टैबलेट है जो कि एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है, जो कि आपके सीजर्स को कंट्रोल करने में काफ़ी अच्छा काम करती है। और अगर हम बात करें इसके डोजेस की, तो आप इस टैबलेट को दिन में दो या तीन बार इजीली ले सकते हैं। ये जो हंड्रेड एम जी की टैबलेट है ये भी अलग तरह के डोजेस में आती है जो कि मार्केट में आपको ईजिली मिल जाती है, लेकिन आपको ये हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही लेनी है और ये टैबलेट आप खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद ही लेनी है। तो अब नेक्स्ट है वो हमारा Phenytoin सिरप, जो कि चिल्ड्रन के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है, या जो लोग टैबलेट नहीं खा पाते तो उनके लिए सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और अगर हम बात करें इसकी डोजेस की, तो ये सिरप आप 125 mg, मतलब आप एक टीस्पून या हम कह सकते हैं आपको किसी भी बच्चे को देना तो आप ये सिरप एक चम्मच दिन में तीन बार दे सकते हैं, इसमें उसको कोई भी दिक्कत होने वाली बात नहीं है।
तो अब नेक्स्ट टैबलेट है वो हमारी Clobazam के नाम से, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है और काफ़ी ज़्यादा यूज़ भी की जाती है, जो कि बेंजोडाइजापिन्स ग्रुप से बिलोंग करती है और ये आपकी सीजर्स जैसी कंडीशन को कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है और ये भी एक तरह की एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है। ये टैबलेट भी सीवियर एंग्जाइटी जैसी कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है। अगर कोई भी व्यक्ति है वो ज़्यादा टेंशन में रहता है तो उस कंडीशन में ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है और ये टैबलेट आपको दो साल से कम उम्र के बच्चे को प्रिस्क्राइब नहीं करनी है और ये टैबलेट भी आप दिन में दो बार इजीली ले सकते हैं और ये टैबलेट आप खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद इजीली ले सकते हैं। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को फॉलो करके ही इन टैबलेट का यूज़ करना है। तो अब नेक्स्ट टैबलेट है वो हमारी Diazepam टैबलेट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाने वाली टैबलेट है। अगर आपको वो वाली टैबलेट जो मैंने आपको ऊपर बताई थी वो काम नहीं करती तो उस कंडीशन में काफ़ी सारे एमबीबीएस डॉक्टर इस टैबलेट को काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं, जो कि Valium ten M G, Valium five M G के नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और आपको मार्केट में ईजिली मिल जाती हैं। लेकिन ये टैबलेट आपको हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही मिलेंगी। अगर हम बात करें इसके यूज़ की तो ये टैबलेट भी सीजर जैसी कंडीशन में अगर आपको झटके आते तो उस कंडीशन में ये टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और एंग्जाइटी वाली कंडीशन में और जो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली टैबलेट है वो यही है। अगर कोई भी व्यक्ति जो कि अल्कोहल का एडिक्शन है और उसको अगर शराब छुड़ानी है तो उस कंडीशन में इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है और ये टैबलेट मसल स्पाम जैसी कंडीशन में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है और ये हमारी जो ब्रेन की मसल्स हैं उनको रिलैक्स करके आपको रिलीफ देती है। तो अब नेक्स्ट टैबलेट है वो हमारी Lorazepam के नाम से, ये भी काफ़ी ज़्यादा फेमस टैबलेट है जो कि टू एम जी और अलग अलग तरह की डोजेज में आती है, जो कि ज़रूरत के अकॉर्डिंग जो कि ज़रूरत के अकॉर्डिंग पेशेंट को दी जाती है। और ये टैबलेट भी आपकी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है जो कि Epilepsy की कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है और ये टैबलेट खासकर एंग्जाइटी और एंग्जाइटी के डिसऑर्डर में काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है और ये टैबलेट इंसोम्निया जैसी कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। इंसोम्निया एक ऐसी कंडीशन होती है कि आपको प्रॉपर नींद नहीं आती है तो उस कंडीशन में इस टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है। और अगर हम बात करें इसकी डोजेस की तो ये टैबलेट आप दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं और ये टैबलेट भी अलग तरह की डोजेस में आती है। तो यहाँ पर जो आपको इमेज दिख रही है ये टू एम जी की है, तो आप ये टैबलेट दिन में तीन बार इजीली ले सकते हैं। तो अब नेक्स्ट टैबलेट है वो हमारी इथोसक्सीमाइड के नाम से, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल टैबलेट है और ये टैबलेट एक एंटी कन्वर्जेंट ड्रग है जो कि Epilepsy कह सकते हैं या हम एंटी कन्वर्जेंट कह सकते हैं, तो ये दोनों एक ही नाम है। तो ये टैबलेट भी सीजर्स को कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है और ये टैबलेट जेरोथिन के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस, जो कि फाइजर कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है। लेकिन इस टैबलेट के कुछ साइड इफेक्ट होते हैं जो कि मैंने आपको यहाँ पर पर्सनली लिख रखे हैं। तो यहाँ पर जो आपका पहला साइड इफेक्ट है वो है इसका फैटिग, कि आपको इस टैबलेट को लेने के बाद आपको थकान सी फील हो सकती है, आपको स्टमक पेन कर सकता है, आपको डिजीनेस, आपको चक्कर आ सकते हैं, आपको हिचकी जैसी कंडीशन आपको देखने को मिल सकती है। और ये टैबलेट आप दिन में दो बार इजीली ले सकते हैं, एक से दो टैबलेट।
तो अब नेक्स्ट टैबलेट है वो हमारी लेवोट्रेजन के नाम से, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल टैबलेट है, जो कि अलग अलग तरह की डोज में आती है और काफ़ी सारी कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, जो कि एंटी कन्वर्जेंट ड्रग है, जो कि एपिलेप्सी को कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है और ये सीजर्स जैसी कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। और ये टैबलेट आपको दो साल से कम उम्र के बच्चे को प्रिस्क्राइब नहीं करनी है, क्योंकि ये टैबलेट उसको लिए हार्मफुल काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। तो आपको हमेशा डॉक्टर को ही फॉलो करना है, डॉक्टर के रिटर्न को और डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को ही फॉलो करना है। तो ये थी कुछ टैबलेट जो कि एपिलेप्सी वाली कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं, लेकिन इन टैबलेट के कुछ साइड इफेक्ट होते हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे देखिए जो सबसे ज़्यादा कॉमन साइड इफेक्ट है वो आपका नौशिया, आपका जी मचलाने जैसी कंडीशन हो सकती है, आपको वॉमिटिंग आ सकती है। नेक्स्ट हमारा स्लीपनेस, आपको ये टैबलेट लेने के बाद आपको स्लीपीनेस मतलब आपको नींद काफ़ी ज़्यादा आ सकती है। नेक्स्ट हमारा डिजीनेस, आपको चक्कर आने जैसी कंडीशन हो सकती है और आपकी हार्ट रेट है वो इंक्रीज हो सकती है और आपको कॉन्स्टिपेशन जैसी दिक्कत भी हो सकती है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर लाऊं ताकि आपको और नई जानकारी मिल सके।